कि सारे समूह जो हत्याएँ हो रही है, किसी न किसी साजिश के तहत हो रही है और ये खुद उसके पीछे हैं। लेकिन इनका जो काम है, ये जातिवादी है, ये जातिवाद फैला रहे हैं और इनके ये जातिवाद इन्हें ले डूबेगा। ये मैं आपके आपके चैनल के माध्यम से बता रहा हूँ कि ये जातिवाद करना छोड़ दें, अन्यथा जिस दिन दूसरे समुदाय के लोग जातिवाद करेंगे उस दिन ये फिर माझी में नहीं दिखेंगे, इनको माझी छोड़ के भागना पड़ेगा, सब जमीन कम पड़ जाएगी इनको।
इस जात नमस्कार, मैं हूँ कुमार मृणाल और आप देख रहे हैं Ferret Out न्यूज़। हमारे साथ अभी जो शख्स बैठे हुए हैं किसी पहचान की मोहताज नहीं है। समाज सेवा, अपनी सामाजिक गतिविधियों, अपने व्यवसाय, अपनी उपलब्धियों की वजह से हर शख्स इन्हें जानता है, हर बच्चा बच्चा जानता है। फिर भी एक औपचारिकता है तो मैं बता दूँ आपको, हमारे साथ अभी शहर के प्रतिष्ठित व्यवसायी अमरेन्द्र कुमार सिंह जी हैं। आइए इनसे बात करते हैं। सबसे पहले तो सर स्वागत है आपका।
जी नमस्कार आपके सभी श्रोता को और आपका, आपका भी धन्यवाद।
सर सबसे पहले मैं उसी मुद्दे पे आपसे बात करूँगा जो अभी खास चर्चाओं में है। मुबारकपुर में एक घटना घटित हुई, एक व्यक्ति हरेंद्र यादव जी की हत्या हुई, उसे लेकर समाज में उनको उनके चाहने वालों में आक्रोश उत्पन्न हुआ। प्रशासन भी अपना काम कर रही है, जो लोग हैं, जो जिम्मेवार लोग हैं, वो भी अपना काम कर रहे हैं, लेकिन कुछ शिकायत लेकर जो सत्येंद्र यादव विधायक हैं मांझी के, वो महापंचायत कर रहे हैं। कैसे देखते हैं इसको?
सत्येंद्र यादव जातिवादी लोग हैं, ये इनका राजनीति ही जातिवाद पे टिका हुआ है। और जहाँ तक महापंचायत की बात है तो ये महापंचायत कैसे हो सकता है? हमने भी उनका बाइट सुना है। महापंचायत का मतलब होता है कि उसमें सारे समुदाय के लोग, हर कास्ट के लोग बैठे और एक निर्णय निकले कि जो घटना घटा है इसमें किसकी दोष है, कौन फंस रहा है, कौन निर्दोष है, उसको निर्दोष निर्दोष उसको बचाया जाए और जो दोषी है उसको सजा दिया जाए। लेकिन एक ही समुदाय के, खास करके उनके सपोर्टर, जो उनका जो चार लोग से सपोर्टर है, ये दो चार लोग ही अगर महापंचायत करते हैं तो मुझे लगता है कि वहाँ उनको मुबारकपुर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो अपने घर के द्वारे पे भी महापंचायत कर सकते हैं। इससे बड़ा ज़्यादा क्या कर सकते हैं उनके बारे में।
तो मतलब आप उसे जो नाम दिया जा रहा है महापंचायत, आप उसे महापंचायत मानने को ही तैयार नहीं है।
बिल्कुल नहीं, महापंचायत हो ही नहीं सकता है। पंचायत में भी गांव के सारे लोग जुड़ते हैं, हर एक समुदाय के लोग जुड़ते हैं। और महापंचायत का मतलब होता है कि कम से कम पूरे प्रखंड के लोग जुड़ता है, पूरे जिला के लोग वहाँ पहुँचता। आप वहाँ की संख्या देखिए, गिने चुने लोग हैं, आदमी की जो संख्या है, जो चापलूसों की संख्या है उनकी, वही लोग वहाँ पहुँचे हुए हैं और महापंचायत का नाम दे रहे हैं।
मतलब एक राजनीतिक विचारधारा के लोग वहाँ एकत्रित हो रहे हैं, आप कहना ये चाहते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, ये राजद और सीपीएम का महापंचायत है। और सबसे बड़ी बात है कि सरकार उनकी है और सरकार के उनकी है और सरकार के खिलाफ ही उन्होंने महापंचायत किया है। तो ये तो मुझे लगता है कि नीतीश कुमार को भी धोखा दे रहे हैं ये लोग।
हालाँकि आज सत्येंद्र यादव जी महापंचायत कर रहे हैं, हत्या के खिलाफ खड़े हैं और हर लोग खड़े हैं। जो अगर हत्या हुआ है तो हर लोग खड़े हैं उसके खिलाफ, जो भी समझदार प्रबुद्ध लोग हैं उसके खिलाफ में खड़े होंगे। लेकिन सत्येंद्र यादव जी पे खुद ही एक हत्या का इल्जाम था, हाल फिलहाल में उससे बरी हुए हैं, आप उसे कैसे देखते हैं?
देखिए, ये तो सर्वविदित है कि सत्येंद्र यादव को सज़ा होना था। बहुत सारे उसमें गवाह भी, गवाही भी पूरी हो चुकी थी, लेकिन सरकार के दम पे और सरकार में रहने का के कारण वो एन केन प्रकेन जो हुआ अपना दाव पेच खेले और उस केस से बरी हो गए। मैं, कुछ लोगों ने कहा कि इन्होंने बहुत सारे पैसे भी जज को दिया, जज भी बर्खास्त हो गए यहाँ से। तो जो भी हो लोग कहते हैं, लेकिन इन्होंने बरी हो गया। जब ये बरी हो गए तो अब इन्हें अपने समाज की दिख रही है। लेकिन हम देख रहे हैं कि जब से ये विधायक बने हैं तो इनके समुदाय के लोग की हत्या ज़्यादा हो रही है। और हम, मुझे जहाँ तक शक है कि सारे समु जो हत्याएं हो रही है किसी न किसी साजिश के तहत हो रही है और ये खुद उसके पीछे हैं। क्योंकि मुझे जहाँ तक लगता है कि कोई भी नेता नहीं चाहता है कि सेकंड लीडर कोई खड़ा हो जाए, कोई मुखिया इतना के पास दम हो जाए, कोई बाहुबल हो जाए या फिर मुखिया पॉपुलर हो जाए तो आगे चल के विधायक भी चुनाव के लिए टक्कर दे। तो ये क्या कर रहे हैं, सेकंड लाइन के जितने नेता हैं, जितने मुखिया हैं, जितने दमदार नेता हैं, इस सबको धीरे धीरे आउट कर रहे हैं। कहीं ना कहीं इनकी साजिश है, इनको सोचना चाहिए।
ये एक बहुत बड़ा आरोप लगा रहे हैं आप उन
बिल्कुल, जब से ये आए हैं तभी से हो रहा है, तो आरोप तो इन पे लगेगा, क्योंकि जो भी कद्दावर नेता है, जो राजद के नेता थे, वो धीरे धीरे गायब हो रहे हैं। क्यों गायब हो रहे हैं? पहले क्या, पहले कद्दा जब तक भाजपा का शासन था सब ठीक था, सब कोई दिक्कत नहीं था, और इनके बनते ही वो सारे लोग गायब हो रहे हैं और सारे लोग कहीं ना कहीं इनके विरोधी रहे हैं। जो भी मुखिया कैंडिडेट हो चाहे जो भी है, इनकी हत्याएं हो रही है, इनका प्रबल विरोधी रहे हैं और आज ये धीरे धीरे सबको सफाया कर रहे हैं।
तो क्या इसे इस तरह देखा जा सकता है कि एक राजनीतिक हित के लिए एक साजिश रची जा रही है कि जो लोग भी दुश्मन है, एक को खत्म करो और दूसरे को उसमें फंसाओ?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल यही किया गया है। आप देख सकते हैं कि पिछला बार जो हत्या हुआ था दो बाबू साहब लोग का मुबारकपुर में, दो तीन बच्चे का पीट पीट का ये हुआ था, तो एक बच गया, दो बच्चा मौत चले हवाले हो गए, मर गए। तो उस हत्या में जब इनसे पूछा गया तो ये बोले कि नहीं, मुबारकपुर मेरे क्षेत्र में नहीं आता है। लेकिन आज क्या कर रहे हैं, जब मुबारकपुर आपके क्षेत्र में नहीं आता है तो आप वहाँ करने क्या गए हैं?
और महापंचायत की आपको आवश्यकता क्या है? उस समय आपने एक शब्द नहीं कहा कि दो राजपूतों की हत्या हुई है, मैंने दूसरे समुदाय की हत्या हुई है और हमारे समुदाय के लोगों ने हत्या किया है तो ये गलत किया है। और आज आज ये हत्या भी प्रूफ नहीं हो रहा है, क्योंकि हमने बयान देखा है मंत्री गौतम सिंह का। गौतम सिंह कह रहे हैं कि ए, उनका बेटा दौड़ते हुए आया मेरे पास, कह रहा है कि रबिया फलानवा राहुलवा हत्या कर दिया है, जबकि ये कह रहे हैं कि नहीं हत्या रात में हुआ है, इनका बयान अलग है। तो जब एक ही पार्टी के दोनों लोग का बयान अलग अलग है तो ये सोचा जा सकता है कि ये लोग बयान पलट रहे हैं, कि बयान पलट रहे हैं या, या किसी के दबाव में बयान पलटा रहे हैं कि कैसे भी दूसरे समुदाय के लोग फंसाया जाए और जो वहाँ है उनको बचाया जाए।
हालाँकि ये तो अभी जांच का विषय है, आने वाले दिनों में पुलिस कार्रवाई करेगी, जांच करेगी, पता चल ही जाएगा कि वास्तविक स्थिति क्या है और वास्तविकता क्या है। लेकिन इन सारी घटनाओं से एक सवाल उठता है कि जो विपक्ष आरोप लगा रहा है अभी महागठबंधन सरकार पे कि बिहार में जंगल राज चल रहा है, क्या सत्येंद्र यादव उसी को प्रमाणित नहीं कर रहे हैं ये महापंचायत करके? हालाँकि उसे आप महापंचायत मानने को तैयार नहीं है, लेकिन अगर उनकी भाषा में कहें तो महापंचायत करके क्या ये उसी बात को प्रमाणित नहीं कर रहे हैं कि बिहार में जंगल राज चल रहा है और पुलिस भी अपना काम ठीक से नहीं कर रही?
बिल्कुल, ये प्रमाणित क्या सब लोग देख रहा है कि जब भी राजद की सरकार आई है तब इस तरह की घटनाएं का बहुत ज़्यादा ज़्यादा तेज़ी से फैला है और हत्या अपहरण सब होते रहता है, तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन ये सत्येंद्र यादव जो जाति पूर्ण पूर्णतः जातिवाद की राजनीति करते हैं, ये इनको समझना चाहिए कि आप जिस सरकार को कह रहे हैं कि दोषी है, जिस प्रशासन को दोषी कर रहे हैं, उसी प्रशासन के आप अभिन्न अंग हैं। आप क्यों नहीं इस्तीफा देते हैं? अरे इस्तीफा देकर रोड पे आइए। आप झूठ मूठ का दिखावा करते हैं, सब किसी का आप एक साजिश के तहत जो वहाँ हो रहा है वो कहीं ना कहीं आपकी संलिप्तता है। अगर ढंग से उसमें सीबीआई जांच कराई जाए तो उनकी संलिप्तता उसमें आएगी नहीं कहीं ना कहीं, क्योंकि इसी तरह की राजनीति शुरू से किए हैं वो, तो उनको इस्तीफा दे के आना चाहिए।
तो कहीं ये राजनैतिक विरोधियों को मिटाने के लिए, खत्म करने के लिए प्रशासन पे एक अनावश्यक दबाव तो नहीं बनाया जा रहा?
बिल्कुल, प्रशासन वहाँ बहुत बढ़िया काम कर रही है और प्रशासन भी समझ रही है कि क्यों हत्या हुआ है, क्या हुआ है, किसी संलिप्तता है और कौन राजनीति कर रहा है। लेकिन अब ये प्रशासन पर दबाव बना रहे हैं केवल जिला प्रशासन पर कि किसी तरह वो जो एक तो हत्या हो गई और एक दूसरे को फंसा दिया जाए कि दोनों मेरा खत्म हो जाएगा। एक को तो खत्म हो गया कि मर गया, वो हत्या हो गई, दूसरे को अपने विरोधी को फंसा दो कि वो जेल में सड़ जाके सड़ जाए। तो ये इस तरह के नेता लोग करते हैं और वही सत्येंद्र यादव भी कर रहे हैं। लेकिन इनको पता होना चाहिए कि ये जनता है, जनता सब कुछ समझ रही है। आप महापंचायत कीजिए, सर्व कुछ भी कीजिए, आंदोलन कीजिए, धारणा कीजिए, सच्चाई नहीं छुप सकती है। सच्चाई जो है वही रहेगी। और ये जातिवादी जो नेता बने हुए हैं, मुझे नहीं लगता है कि अगले चुनाव के बाद ये फिर जीत कर आएंगे।
तो उसके बाद इनकी क्या दशा होगी, ये खुद समझ जाएँगे।
अच्छा, आपने जिक्र किया कि जो पिछली घटना थी मुबारकपुर की, जो बच्चों को विजय यादव नामक व्यक्ति ने पीटा था, मुखिया पति जो थे, बहुत बेरहमी से पीटा था, उसमें दो की मृत्यु हो गई, एक बच गए। उस वक्त ये बिल्कुल चुप थे, उस चुप्पी को आप कैसे देखते हैं?
उस चुप्पी को यही देखना है कि ये देख रहे थे कि वो मेरा सपोर्टर है, आ वो जेल चल जाएगा, क्योंकि हत्या दूसरे समुदाय का हुआ था, तो उसको बचाने के लिए कि किसी तरह वो बाहर रहे, अपने चुप्पी साधे रहे, अंदरूनी मदद भी किया गया कि उसको
नहीं, ये सवाल मैंने स्पेसिफिकली इसलिए आपसे पूछा भी क्योंकि उस वक्त पुलिस की संलिप्तता दिख रही थी, पुलिस वहां पहुंची हुई थी, पुलिस उन्हें बचा सकती थी, लेकिन पुलिस ने उन्हें रेस्क्यू नहीं किया, अपने साथ नहीं ले गए और उन्हें पिटते रहने के लिए छोड़ दिया था।
उस
इसलिए मैं उस वक्त
यही तो मैं बता रहा हूँ कि ये उस समय पुलिस को इतना, चूँकि सरकार सरकार में ये थे तो इन्होंने समय दिया कि वहाँ जो कांड हो रहा है होने दीजिए, इससे मुझे बेनिफिट है और मेरे विरोधी लोगों की हत्या हो रही है तो आप लोग ठंडे रहिए। इसके बाद उस मुकदमे में विजय यादव को बचाने के लिए बहुत प्रयास किया गया कि किसी तरह उसको बचा लिया जाए मुकदमे से, उसकी पत्नी को जो मुखिया है थी है उनको बचा लिया जाए, लेकिन प्रशासन ने दूध का दूध और पानी का पानी किया और उनको अरेस्ट कर जेल भेजा। इस केस में भी वही होने जा रहा है।
एक अंतिम सवाल सर आपसे, क्योंकि आप आरएसएस के क्रीड़ा मंच के अध्यक्ष भी हैं, जो सत्येंद्र यादव हैं वो आरोप लगा रहे हैं पुलिस प्रशासन पे कि जो बैठे हुए लोग हैं प्रशासनिक तंत्र में, उसमें ज़्यादातर आरएसएस वाले लोग हैं और वो न्याय नहीं होने देना चाह रहे।
देखिए, आरएसएस या बीजेपी वो आप कहाँ तक छोड़िए, देखे भागिएगा। आरएसएस तो आपके खून में घुसा हुआ है, आरएसएस से ही सब लोग निकला हुआ है। जितने भी पार्टियां हैं, जितने भी लोग हैं, कहीं ना कहीं हर घर में विचारधारा है जो नरेंद्र मोदी को मानता है, उसको ये आरएसएस कह के छांट देंगे, ये खुद छट जाएंगे। कोई कोई ऐसा आदमी नहीं है जो आरएसएस की विचारधारा को नहीं मानता है। कांग्रेस खत्म हो गई है, कांग्रेस को अब कोई मानने वाला है नहीं।
नहीं, आरएसएस इसमें है क्या ऐसा कुछ कि आरएसएस के लोग प्रशासनिक तंत्र में बैठे हुए हैं और न्याय नहीं होने देना?
ऐसा कुछ नहीं है। आरएसएस के कोई तंत्र नहीं होता है, आरएसएस का अपना कोई तंत्र नहीं है, वो स्वयंसेवी संस्था है। और आरएसएस जो काम करती है वो हिंदुओं के लिए काम करती है, न कि किसी एक जात के लिए करती है। तो आरएसएस
नहीं, हिंदू में, हालांकि आरएसएस में जहां तक मेरी जानकारी है मुस्लिम मंच भी है।
बिल्कुल वही ना, आरएसएस जो करती है समाज के हित के लिए काम करती है। कहीं स्कूल नहीं है तो स्कूल खोलाती है, कहीं किसी को सारी जो सुबह शाखा का लगता है शारीरिक शिक्षा के लिए लगता है, तो उसका जो भी काम है माने समाज हित में है। लेकिन इनका जो काम है ये जातिवादी है, ये जातिवाद फैला रहे हैं और इनके ये जातिवाद इन्हें ले डूबेगा। ये मैं आपके आपके चैनल के माध्यम से बता रहा हूँ, ये जातिवाद करना छोड़ दें, अन्यथा जिस दिन दूसरे समुदाय के लोग जातिवाद करेंगे उस दिन ये फिर माझी में नहीं दिखेंगे।
इनको माझी छोड़ के भागना पड़ेगा, सब ज़मीन कम पड़ जाएगी इनको।
इस जात जातिवाद फैलाने का क्या कारण हो सकता है? राजनीतिक लाभ या उसके अलावा कुछ?
देखिए, इनका जातिवाद फैलाने का यही काम है कि अब ये चार साल कुछ काम नहीं है, तीन साल जो विधायक बने, कुछ नहीं किया, केवल इन्होंने पटना में जाके सोया है। और जो वॉलेंटियर तैयार किए हैं, खिला पिला के चोर चुहार सबको, वो सबके साथ में घूमे फिरे ही किए हैं। अब चूंकि फिर चुनाव आने जा रहा है तो अब देख रहे हैं कि अगर जातिवाद नहीं फैलाएंगे, जातिवाद के चक्कर में अपने अपने लोगों को इकट्ठा नहीं करेंगे तो फिर दिक्कत हो जाएगा। और इनके समुदाय में ही इनका विरोध हो रहा था, जितना भी विरोध हो रहा है मैक्सिमम उस एरिया में, हम तो घूमते रहते हैं, हम जाते रहते हैं, मेरा ससुराल भी उसी इलाका में है, तो हम जाते रहते हैं। इनका विरोध उन्हीं के समुदाय में ज़्यादा है और उनके विरोध के कारण ये क्या कर रहे हैं कि धीरे धीरे सबका सफाया कर दे रहे हैं कि कुछ का सफाया कर देंगे, इसका सहानुभूति वोट मिल जाएगा, फिर निकल जाएंगे, लेकिन ये होने नहीं जा रहा है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने हमें समय दिया। तो सुना आपने, अभी हमारे साथ अमरेन्द्र कुमार सिंह जी थे। इन्होंने बहुत ही मुखरता से जो हत्याकांड हुई है, जो सत्येंद्र यादव जी की टीका टिप्पणी है, उस पर अपनी बात रखी, उस पर अपने राय रखे। आप इनकी बातों से कितने सहमत हैं, असहमत हैं, हमें कमेंट के माध्यम से सूचित कीजिए। बहरहाल इस खबर में बस इतना ही। आप बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Ferret Out न्यूज़। अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर दें। अगर आप हमें फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो कर दें। बहुत बहुत धन्यवाद।